प्री मांसून की बारिस से लोगों ने रहत की सांस ली है, पिछले कुस दिनों से मौसून का ताबमान बढ़ा हुआ था, जिसके चलते लोगों को बारी गर्मी का सामना करना पड़ रहा था, तिनकिस में तेज दूप होने के कारे लोगों के पसीने चूट रहे थे और गर्म को बारी गर्मी का सामना करना पड़ रहा था, दिनकिस में तेज दूप होने के कारे लोगों के पसीने चूट रहे थे और गर्मी से रहत पाने के लिए लोग ठंडे जल और फलों का सहारा लेना पड़ रहा था, विरवार की सुबा, प्री मांसून की हलकी बारिस से लोगो बागवानों के लिए काफिल लाबदायक सिध होगी। बागवानों के लिए और बागवानों के लिए और पर्या वर्न भी इससे बहुत शान्त हो गया है। इस बार अपने अलगी रंग दिखा रहा है। जिस तरह से प्री मॉंसुन बारिश होनी चाहिए थी वो हुई नहीं है। अभी जो चिटबुट बारिश हो भी रही है उससे गर्मी से निजाद तो मिलने वाली नहीं है। अगर बारिश रिम जिम रिम जिम बरसती रहे तो किसानों और बागवानों के लिए फाइदा होगा। शेहरी लोगों के लिए फाइदा होगा क्योंकि गर्मी बहुत जादा है थोड़ा पॉलिशन कम होगा। लेकिन बारिश होगे तो जादा हो जिस तरह से रुक रुक के बारिश हो रही है उस तरह से इतना किसानों को फाइदा है। पुल्टा ही बीमारियों का घर भी बन जाती है। क्योंकि जब तेज बारिश होती है तो गंदगी है वो साफ हो जाती है जब गंदगी साफ होती है तो बीमारियों का डर भी खतम हो जाता है तो बारिश होनी चाहिए इस तरह से होनी चाहिए कि मज़ा आजाए दुनिया भी जिये यहां मज़ा आए बहुत ही ज्यादा अच्छी है और काफी अच्छा मौसम. बना हुआ है आस पास, सारे अगा बादल च्शाए हुए हैं, तो इस से पलतीत हो रहा है कि आगे बारिष अच्छी होगी, और लोगों को काभी राहत मिलेगी गर्मी से भी राट में लिए है बहुत जुज़ादा गर्मी थी गल राट भी बहुत जादा गर्मी थी चाली डिग्री के आसपास टम्परेचर रहा है तो बारिश से काभी अच्छा मौसम बहुत अच्छा बन रहा है बहुत बड़िया